हेलो my friends, कैसे हो दोस्तों? आप जिस टीवी का इस्तेमाल करते हैं उसके ऊपर एक VGA पोर्ट और एक HDMI पोर्ट जरूर होता है। आजकल के मॉडर्न जितने भी सेटअप बॉक्स हैं वो सभी HDMI केबल के थ्रू आपके टीवी से कनेक्टेड रहते हैं। और अगर आप computer का इस्तेमाल करते हैं तो computer की एलईडी स्क्रीन के ऊपर आपने VGA port, DVI port, HDMI port या फिर DisplayPort जरूर देखा होगा। दोस्तों आज हम इन्हीं पोर्ट्स के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। आज की वीडियो देखने के बाद आपको इन पोर्ट्स के बीच में जो डिफरेंस है वो क्लियर हो जाएगा और साथ में आप ये भी जान पाएंगे कि इन पोर्ट्स के क्या-क्या बेनिफिट्स आपको मिल सकते हैं। दोस्तों मैं हूं रवि राउत और स्वागत करता हूं आपका TechnoBaazi में। तो चलिए आज की TechnoBaazi शुरू करते हैं। लेकिन रुकिए दोस्तों, ठहरिए, क्या आप मेरे चैनल के ऊपर नए आए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है? ये तो गलत बात है दोस्तों। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन में ऑल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि मेरे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको रेगुलर मिलते रहें और आप तकनीक से जुड़ी हुई जानकारियां यूं ही प्राप्त करते रहें। VGA का फुल फॉर्म होता है वीडियो ग्राफिक एरे, जिसे सन उन्नीस सौ सत्तासी में डेवलप किया गया था। इसके अंदर टोटल पंद्रह पिनें होती है, पांच पांच पिन को तीन रोज के अंदर डिवाइड किया जाता है। ये सिर्फ और सिर्फ analog सिग्नल के ऊपर बेस्ड होती है, मतलब आप जो भी डिस्प्ले या फिर वीडियो देखते हैं वो सिर्फ analog सिग्नल को ही कैरी करता है। वीडियो की क्वालिटी इसके resolution के ऊपर और केबल की लेंथ पे भी डिपेंड करती है। अगर आपने हाई resolution के ऊपर या फिर केबल की लेंथ को ज़्यादा कर रखा है तो वीडियो की क्वालिटी डल हो जाती है। इसके एंड पॉइंट के ऊपर टिपिकली आपको ब्लू कलर का कनेक्टर देखने को मिल जाता है। इसका इस्तेमाल पुराने टाइम के सीआरटी मॉनिटर्स के साथ किया जाता था, लेकिन आज भी नए तरह के एलसीडी एलईडी मॉनिटर्स के अंदर भी आप इस पोर्ट को देख सकते हैं। DVI digital visual interface, जिसको कि सन उन्नीस सौ निन्यानवे में डेवलप किया गया था। एलसीडी मॉनिटर्स के अंदर अनकम्प्रेस्ड और हाई क्वालिटी वीडियो ट्रांसमिशन के लिए इसे डिजाइन किया गया था। DVI पोर्ट को तीन अलग-अलग भागों में डिवाइड किया जा सकता है। DVI A, A का मतलब analog, इस पोर्ट का इस्तेमाल सिर्फ analog सिग्नल को ट्रांसमिट करने के लिए किया जाता है। DVI D, D का मतलब होता है डिजिटल, इसका इस्तेमाल डिजिटल सिग्नल को ट्रांसमिट करने के लिए किया जाता है। और तीसरा होता है DVI I यानी कि इंटीग्रेटेड, इसका इस्तेमाल डिजिटल और analog दोनों तरह के सिग्नल्स को ट्रांसमिट करने के लिए किया जाता है। DVI D और DVI I को हम पुनः दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं, सिंगल लिंक और ड्यूल लिंक। ड्यूल लिंक के अंदर छह एक्स्ट्रा पिनें होती है जो कि हायर resolution को सपोर्ट करती है, मतलब सिंगल लिंक के अंदर जो आपको resolution मिलता है उससे दुगना resolution आप ड्यूल लिंक के अंदर पा सकते हैं। Single link DVI has a maximum resolution of nineteen twenty into twelve hundred और वहीं पर ड्यूल लिंक की अगर हम बात करते हैं, ड्यूल लिंक DVI वहां पर twenty five sixty into six hundred तक का मैक्सिमम resolution दे सकता है।
HDMI high definition multimedia interface. दोस्तों, आपने देखा होगा कि आजकल सभी तरह के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस या फिर IT products के अंदर HDMI port का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। चाहे फिर वो laptop हो, डेस्कटॉप हो या फिर टीवी हो, आपको HDMI port हर जगह देखने को मिल जाता है। सन 2002 के अंदर HDMI port को डेवलप किया गया था और इसको डेवलप करने के पीछे मकसद सिर्फ इतना था कि एक ही केबल के थ्रू हम हाई क्वालिटी का अनकम्प्रेस्ड वीडियो और हाई क्वालिटी का audio हम एक ही केबल के थ्रू ट्रांसमिट कर सकें। सन 2009 के अंदर HDMI 1.4 release किया गया। इसके अंदर audio और वीडियो के साथ साथ में डेटा को ट्रांसमिट करने की कैपेबिलिटी को भी ऐड कर दिया गया था। कहने का मतलब यह है कि अब एक ही केबल के थ्रू हम video signals, audio signal और साथ में डेटा को भी ट्रांसमिट कर सकते थे। इस तरह से 100 एमबीपीएस तक की जो ईथरनेट की कैपेबिलिटी होती है वो अब HDMI के अंदर इनबिल्ट कर दी गई थी। इसके साथ एक और कैपेबिलिटी को इसमें ऐड किया गया था। हम 4K resolution वाले वीडियोस 30 हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी के साथ देख सकते हैं। और सन 2017 के अंदर HDMI का 2.1 वर्जन रिलीज किया गया। इसके अंदर खास बात यह थी कि ये हायर resolution और रिफ्रेश रेट को सपोर्ट कर सकता था, यानी कि 4K video हम 120 हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी के साथ देख सकते थे और 8K videos को हम 60 हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी के साथ देख सकते हैं। और 10K video resolution का भी इसमें सपोर्ट दिया गया है, जो कि commercially audio visual system and speciality uses के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब बारी आती है DisplayPort की। दोस्तों, सबसे पहले सन 2006 के अंदर वैसा ने इसे इंट्रोड्यूस किया था। वैसा का मतलब video electronics standard association. Display port का प्राइमरी यूज वीडियो डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए किया जाता है, लेकिन अब आप इसका इस्तेमाल यूएसबी डेटा और audio डेटा के लिए भी कर सकते हैं। यह एक हाई परफॉर्मेंस इंटरफेस पोर्ट है जो कि पुराने VGA और DVI port को रिप्लेस करने के लिए डिजाइन किया गया है। adapter का इस्तेमाल करके आप पुराने VGA, DVI, HDMI port से आप DisplayPort के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अक्सर ये सवाल किया जाता है कि HDMI port और DisplayPort में क्या फ़र्क होता है। तो मैं यहाँ पर आपको बता देना चाहता हूँ, जो DisplayPort होता है ये मल्टीपल मॉनिटर कैपेबिलिटी के साथ होता है, यानी कि आप डेजी चेन कॉन्फ़िगरेशन के थ्रू मल्टीपल मॉनिटर को आपस में कनेक्ट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं आपको बताऊं तो मान लीजिए आपके पास एक computer है जिसके अंदर एक सिंगल DisplayPort है और आप उससे तीन स्क्रीन को कनेक्ट करना चाहते हैं। तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको अपने computer से DisplayPort के अंदर एक मॉनिटर को कनेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको सेकेंडरी मॉनिटर को पहले वाले प्राइमरी मॉनिटर से कनेक्ट करना होगा DisplayPort के थ्रू। इसी तरह से आपको थर्ड वाले मॉनिटर को सेकेंडरी वाले मॉनिटर को कनेक्ट करना होगा DisplayPort के थ्रू। तो इसी तरह से आपके computer में एक ही DisplayPort है, लेकिन डेजी चेन कॉन्फ़िगरेशन के द्वारा आपने एक ही DisplayPort से तीन अलग-अलग मॉनिटर को कनेक्ट कर लिया है। और इसी वजह से DisplayPort का ज़्यादा इस्तेमाल कंप्यूटर्स के लिए किया जाता है, टीवी के लिए नहीं किया जाता।
HDMI और DisplayPort के अंदर एक और अंतर होता है, वो ये कि DisplayPort के अंदर एक लॉकिंग मैकेनिज्म दिया हुआ होता है। जब भी आप इसे किसी डिवाइस से कनेक्ट करते हैं तो इसके ऊपर लगे हुए लॉक्स इसे अच्छी तरह से फिक्स कर देते हैं और बार-बार निकलने नहीं देते। इसका एक और बेनिफिट ये है कि ये एक रॉयल्टी फ्री प्रोडक्ट है। मार्च 2016 के अंदर DisplayPort 1.4 रिलीज किया गया था, जो कि मैक्सिमम 8K resolutions की वीडियो 60 हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी के साथ सपोर्ट करता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, अगर आपके मन में कोई क्वेरी है, कोई सवाल है या फिर आप किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट्स बॉक्स में मुझे लिख के बता सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। मुलाकात होगी अगले वीडियो में फिर किसी टेक्निकल टॉपिक के साथ। तब तक इजाजत दीजिए। जय हिंद।